Hello dear students, how are you? I hope you all are well. Now let's start your 10th chapter, okay? And your 10th chapter name is keeping safe and healthy, है ना? कि कैसे हम लोग सुरक्षित और स्वस्थ रहें उसके बारे में हम लोग यहाँ पे इस चैप्टर में जानेंगे, ओके? तो लर्न अबाउट सेफ्टी रूल्स, है ना? आप लोग जानेंगे सुरक्षा के नियमों के बारे में। कीपिंग क्लीन एंड हेल्दी, है ना, कैसे स्वस्थ और साफ सुथरा रहें उसके बारे में, ओके। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस टेन चैप्टर को। और आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी जो फर्स्ट लाइन है, कह रहे हैं कि safety means staying away from harm, है ना। सुरक्षा का मतलब होता है कि हम लोग क्या रहे, घटना से, नुकसान से, इन सारी चीज़ों से दूर रहें, okay. You should be careful all the time, है ना। आप लोगों को हमेशा हर वक्त सावधान रहना चाहिए, है ना। This will help you to stay safe, ये जो है आपको जो है सुरक्षित रहने में आपकी मदद करेगा, है ना। अगर आप लोग केयरफुल रहेंगे हर एक चीज़ों के प्रति तो आप लोग क्या रहेंगे, हमेशा सेफ भी रहेंगे, ओके। यहाँ पे कह रहे हैं कि look at the different things in the box given below, है ना। यहाँ पे नीचे एक बॉक्स दिया गया है, इसमें अलग-अलग वस्तुएं रखी गई हैं, इन्हें देखिए, ओके। उसके बाद से यहाँ पे कह रहे हैं कि sort the objects that are safe to play, है ना। और जो ऑब्जेक्ट, जो चीज़ें यहाँ पे सेफ है, सुरक्षित, उससे खेलने में हमें कोई नुकसान नहीं है, उनको सॉर्ट करिए, okay, with and the unsafe ones, है ना। और अनसेफ वन यानी कि जो खतरनाक है उसे भी क्या करिए, यहाँ पे सॉर्ट करिए, यानी उसे देखिए, okay. Write their names in the space given below. और उसके बाद से यहाँ पे नाम लिखने हैं, वहाँ यहाँ पे जो आप देख सकते हैं यहाँ पे सेफ ऑब्जेक्ट का, अनसेफ ऑब्जेक्ट का, जो असुरक्षित चीज़ें हैं यानी जिनसे खेलने पे हमें नुकसान हो सकता है उन्हें भी, और जो सेफ ऑब्जेक्ट्स हैं उन्हें भी। यहाँ पे ऊपर वाले जो लाइन है यहाँ पे हम लोग सेफ ऑब्जेक्ट यानी कि जिससे खेलने में हमें कोई खतरा नहीं है, ऐसी वस्तुओं का यहाँ पे नाम हमको फिलअप करना है। और सेकंड में आपको अनसेफ ऑब्जेक्ट का नाम जो है फिल करना है, ओके। तो आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है आपका बॉक्स, है ना, और ये है आपकी यहाँ पे लाइन। तो आप सेफ ऑब्जेक्ट में पहले यहाँ पे देख सकते हैं ये जो डॉल है, क्या इसे खेलने में हमें कोई खतरा है? तो बिल्कुल नहीं, है ना। तो यहाँ पे हम लोग क्या भर देंगे, डॉल, ओके। ये आपको टेडी बियर दिख रहा है, इससे भी खेलने में हमें कोई खतरा नहीं है, तो यहाँ पे सेकंड में हम लोग भर देंगे टेडी बियर, ओके। उसके बाद से यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है बॉल, तो बॉल से भी खेलने में हमें कोई खतरा नहीं है, तो यहाँ पे हम लोग क्या भर देंगे, बॉल, ओके। इसके अलावा यहाँ पे जो है बॉक्स दिए गए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं ब्लॉक्स दिए गए हैं ना, <clears throat> खेलने वाली ब्लॉक से बच्चों के लिए आते हैं, तो ये भी जो है इससे भी खेलना क्या है, सेफ है। तो यहाँ पे हम लोग लास्ट में क्या भर देंगे, blocks, B L O C K S, okay. तो यहाँ पे हम लोग क्या फिलअप कर देंगे, ब्लॉक्स, है ना। अगर आप लोग यहाँ पे जो है सारी चीज़ें दी गई हैं, आप लोग यहाँ से भी देख के इसमें फिल कर सकते हैं, ओके। सेकेंड है आपका अनसेफ ऑब्जेक्ट, है ना, जिससे खेलने में हमें खतरा है, जिससे हमें नहीं खेलना चाहिए। ऐसी कौन कौन सी चीज़ें इस बॉक्स में दी गई हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो नाइफ है इससे खेलने में क्या होता है, खतरा हो सकता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या भर देंगे, फर्स्ट में नाइफ। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये सीजर यानी कैंची, ये भी खेलने वाली चीज़ नहीं है, तो ये भी क्या होगा, इससे भी नुकसान हो सकता है, ओके। और यहाँ पे उसके बाद से यहाँ पे सेफ्टी पिन्स आपको दिखाई दे रहे होंगे, ये भी, इससे भी खेलने में जो है हमारा नुकसान ही होगा, कोई फ़ायदा नहीं होगा। यहाँ पे आपको मैच स्टिक दिखाई दे रहा है, ये भी क्या है आपका, इससे भी खेलने में नुकसान ही होगा। इसके अलावा यहाँ पे जो ये टैबलेट्स दी गई हैं, दवाएं हैं, ये भी बच्चों के खेलने के लिए नहीं होती है, है ना, तो इससे भी खेल, खेलना जो है अनसेफ हो सकता है, ओके। तो आई होप आप लोग को ये फर्स्ट पेज बिल्कुल अच्छे समझ में आ गया होगा। अब हम चलेंगे आपके सेकेंड पेज की तरफ और यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो सेकेंड पेज है इसका फर्स्ट टॉपिक है सेफ्टी रूल्स, है ना, सुरक्षा के जो नियम हैं उनके बारे में, ओके। यहाँ पे कह रहे कि <clears throat> you should follow certain rules to stay safe, है ना, आप लोग कुछ निश्चित जो नियम हैं उनको फॉलो करके सुरक्षित रह सकते हैं, okay. This are known as safety rules, और इन्हें ही हम लोग क्या कहते हैं, सेफ्टी रूल यानी कि सुरक्षा के नियम कहते हैं, है ना। सेफ्टी रूल को फॉलो करके हम क्या रह सकते हैं, सुरक्षित रह सकते हैं, और जिन नियमों का पालन करके हम लोग सुरक्षित रहते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं, सेफ्टी रूल्स, ओके। इस चीज़ को यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे उसके बाद से नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं एट होम, घरों में हम क्या क्या सेफ्टी रूल फॉलो कर सकते हैं उनके बारे में। तो यहाँ पे कह रहा है कि here are some safety rule to be followed at home. यहाँ पे कुछ नियम दिए गए हैं जिन्हें हम लोगों को, सभी लोगों को अपने अपने घरों में उन सारे नियमों को फॉलो करना चाहिए, उनका, उन नियमों का पालन करना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पहला है you should not play with match sticks, है ना, हमें क्या करना चाहिए, माचिस की जो तीलियां आती है उससे नहीं खेलना चाहिए, okay, stay away from fire, है ना। और इस तरह से अगर हम करते हैं, मैच स्टिक बच्चों से दूर रखेंगे, हम नहीं खेलेंगे उससे, तो हम लोग जो है आग से बच सकते हैं, okay. You should not play with sharp tool such as knife, scissor and blades, है ना। आप लोगों को कभी भी जो है <clears throat> जो नुकीले यंत्र होते हैं, चाकू हो गया, कैंची हो गया, ये सारी चीज़ों से नहीं खेलना चाहिए, ब्लेड्स, है ना, इन सारी चीज़ों से कभी भी आप सभी को नहीं खेलना चाहिए। ये दो सेफ्टी रूल्स हैं। यहाँ पे थर्ड है You should not play with switches wires and plugs आप लोगों को जो है स्विचेस से, तारों से प्लग से जो भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज है इनसे दूर ही रहना चाहिए उन, उन उनके साथ नहीं खेलना चाहिए ना। खेलने के लिए चीज़ें अलग आती हैं ये सारी चीज़ें खेलने के लिए नहीं होती हैं ओके उसके बाद से यहाँ पे फोर्थ रूल आप देख सकते हैं कह रहे हैं कि you should keep your things in their proper places है ना। आप लोग क्या करें जो भी आपकी वस्तुएँ हैं चाहे वो खिलौना हो टॉय हो कोई भी चीज़ें हो उन उनका जो सही प्रॉपर प्लेस है वहाँ पे उनको रखेंगे है ना ना कि इधर उधर बिखेर के रखेंगे okay if you do not you or someone else might trip on them and get hurt है ना। यदि आप ऐसा करते हो तो या तो आप या फिर आपके घर वाले कोई भी जो है उस किताब पे जो है उसका पैर पड़ सकता है जो भी आपने खिलौना बिखेरा हुआ है उस पर पैर पड़ सकता है यानी उसका गलत स्टेप और वो क्या हो सकता है गिर सकता है और उसे चोट लग सकती है ओके तो हम लोगों को ये काम जो है नहीं करना है। और यहाँ पे फिगर में आप देख सकते हो किस तरीके से ये जो लड़की है बिल्कुल अच्छे से सारी किताबें यहाँ पे रख रही है इसके प्रॉपर प्लेसेस पे है ना। <clears throat> उसके बाद से यहाँ पे कह रहे हैं you should inform your parents or an adult if you get hurt है ना। यहाँ पे आप लोगों को क्या करना चाहिए जब जब भी आप लोगों को चोट लगे या फिर कहीं कट जाए कुछ भी हो जाए तो तुरंत जो है आप क्या करेंगे अपने गार्जियन से यानी अपने माता पिता से या फिर आपसे कोई भी बड़ा आपका भाई बहन कोई भी हो तो उसे बताएँ है ना। तुरंत फौरन बताएँ। You should inform an adult who can help you है ना। आप जो है तुरंत सूचित करें कोई भी बड़ा है वहाँ पे एडल्ट है आपसे और जो आपकी मदद कर सके है ना। कोई भी वहाँ पे हो अगर आपको तुरंत चोट लगती है तुरंत ये सारी चीज़ें उसको बताएँ ओके। <clears throat> नेक्स्ट उसके बाद से यहाँ पे लेट्स डिस्कस तो यहाँ पे कह रहा है कि we should always throw fruit peels in a dustbin why यहाँ पे कह रहा है कि क्यों जो है हम लोग हमेशा जो भी फलों के छिलके आते हैं उन्हें हम लोग को डस्टबिन में ही डालना चाहिए कूड़ेदान में ही डालना चाहिए ऐसा क्यों होता है? ये इसलिए होता है कि अगर हम लोग उधर इधर उधर फेंक दे तो फिर क्या होगा वही ट्रिप हो जाएगा यानी गलत स्टेप उस पर जो है उस पर पैर पड़ जाएगा किसी का और वो गिर जाएगा और उसे चोट लग सकती है ना। तो आई होप आप लोग को यहाँ पे ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट उसके बाद से है आपका एट स्कूल है ना सेफ्टी रूल्स एट स्कूल है ना सुरक्षा के नियम यहाँ पे होते हैं स्कूलों में भी बनाए गए होते हैं जिनको फॉलो करके हम लोग सेफ यानी कि सुरक्षित रह सकते हैं okay here are some safety rule to be followed in school यहाँ पे कह रहे हैं कि यहाँ पे कुछ जो है सुरक्षा के नियम हैं जिनको फॉलो हम लोग स्कूल में अपने विद्यालयों में करते हैं ओके तो फर्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं कह रहे हैं कि you should not try to get or on or get off a moving bus or lean out of the window यहाँ पे कह रहा है कि आप लोगों को कभी भी जो है चलती हुई हमें क्या करना चाहिए? खिड़की से अपना बॉडी पार्ट्स, अपना सर, अपना हाथ, इन सारी चीज़ों को बाहर नहीं निकालना चाहिए, ओके। अगर आप ऐसा करते हो तो you might fall and get hurt, है ना, आप गिर सकते हो और आपको चोट लग सकती है ना। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बच्चे बाहर निकाल, हम अगर मान लीजिए यहाँ से यहाँ कंजस्टेड होता है और गाड़ी बिल्कुल यहाँ नज़दीक से निकलती है तो क्या होगा, इन बच्चों को चोट लग सकती है ना। तो इस तरीके से हमें नहीं करना चाहिए, ओके। नेक्स्ट उसके बाद से अगला यहाँ पे स्कूल में जो रूल फॉलो कर सकते हैं तो ये देख सकते हैं, कह रहे हैं you should walk in a line while using a stairs, है ना। आप लोग कभी भी अगर विद्यालय के जो भी सीढ़ियाँ हैं उनको अगर इस्तेमाल करें तो हमेशा जो है लाइन में रह के करें, ओके। इफ़ यू जब स्कूल की छुट्टी होती है तो बच्चे जो है बहुत तेज़ी से दौड़ते हैं और उसमें बहुत सारे बच्चे जो है अक्सर गिर जाया करते हैं। तो वो इसीलिए गिरते हैं क्योंकि वो जो है नियमों को फॉलो नहीं करते हैं और लाइन बना के जो है सीढ़ियों पे नहीं उतरते चलते हैं ना, इसी वजह से होता है, okay. If you do so, if you do not, you are someone else might fall and get hurt, है ना। यहाँ पे कह रहे हैं कि यदि आप जो है लाइन बना के नहीं चलते हैं, या तो आप या फिर आप के कोई भी दोस्त हो सकते हैं, कोई भी क्लासमेट्स हो सकते हैं, वो जो है गिर सकते हैं और उन्हें चोट लग सकती है ना, अगर आप लोग लाइन बना के जो है सीढ़ियों पे उतरते और जो है नहीं चढ़ते हैं तो, ओके। नेक्स्ट उसके बाद से अगला जो रूल है यहाँ पे कह रहे हैं कि you should not run around in the classroom, है ना। आप लोगों को क्या है क्लासरूम में जो इधर उधर जो है नहीं दौड़ना चाहिए, okay. You should not climb on desk and chairs, आपको कुर्सियों और चेयर्स पे नहीं चढ़ना चाहिए। If you do so you might fall and get hurt, यदि आप ऐसा करते हो तो आप जो है गिर सकते हो और आपको चोट लग सकती है, okay. If you are someone, उसके बाद से नेक्स्ट यहाँ पे if you are someone else gets hurt you should inform your teacher. और जैसे ही विद्यालय में अगर कोई भी गिर जाता है किसी वजह से तो फौरन जो है आप अपने अध्यापक को जो है या <clears throat> अध्यापक या फिर अध्यापिका जो भी होगी उनको इन्फॉर्म करें। ही ही oblique she can help you, ये जो है आपकी हेल्प कर सकते हैं, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बच्चे जो है बहुत सारे बच्चे यहाँ पे इस फिगर जो भी इस पेज में फिगर्स दिखाए गए हैं तो ये जो है क्या कर रहे हैं, ये बिल्कुल बाहर निकाले हुए हैं तो ये रूल को फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो आप लोगों को बिल्कुल ऐसा नहीं करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है लाइन से बिल्कुल चढ़ रहे हैं सीढ़ियों पे, तो ये रूल का रूल को फॉलो कर रहे हैं, तो आपको भी ये करना है। और ये देख सकते हैं <clears throat> ये जो है बच्चे कभी इस पे चढ़ रहे हैं, इधर उधर जो है कूद रहे हैं, तो ये भी हमें नहीं करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये क्रॉस लगा हुआ है, ओके। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बच्चा गिर गया है इस चेयर से, तो इसको तुरंत जो है ये तुरंत जो है क्या कर अपने टीचर से बता रहा है, तो ये बिल्कुल सही है और ये हमें भी करना होता है, ओके।
नेक्स्ट उसके बाद से यहाँ पे लेट्स रिमेंबर है ना, आप लोगों ने जो भी पढ़ा वो देखें, आपको याद है कि नहीं तो फटाफट पेंसिल उठा लीजिए और यहाँ पे इस चीज़ को समझिए और मेरे साथ करते हुए चलिए ओके यहाँ पे कह रहे हैं कि tick things that are safe to play with the with and cross out the unsafe ones है ना। यहाँ पे चीज़ों को टिक करना है है ना that are safe to play with यानी कि जिससे खेलना जो है सुरक्ष सुरक्षित है ना, जिससे खेलने से हमें कोई नुकसान नहीं होता है, उसे हम लोग क्या करेंगे, इस तरह से टिक करेंगे okay and cross out the unsafe one और जिससे अनसेफ है खेलना तो उसके लिए ये हम लोग करेंगे। तो फ़र्स्ट आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे फुटबॉल इससे खेलना क्या है? सेफ़ है तो इसीलिए हम लोग इसमें क्या कर देंगे? टिक कर देंगे ओके ये सही है, इससे हमें कोई नुकसान नहीं है, ये खेलने के लिए ही बना होता है ओके उसके बाद से सेकेंड है मैच स्टिक तो अभी मैंने बताया मैच स्टिक जो है, खेलना हमारे लिए क्या है? मैच स्टिक से खेलना जो है बहुत ही खतरनाक है, आग लग सकती है तो ये हमारे लिए नहीं सही है तो इसको कट कर देंगे। थर्ड आप देख सकते हैं, ये जो है स्विच है, प्लग है, ये सारी चीज़ें हैं, इससे भी ये ये भी खेलने वाली चीज़ें नहीं है तो ये भी जो है यहाँ पे भी हम लोग क्या कर देंगे, क्रॉस कर देंगे। और उसके बाद यहाँ पे सीजर है, कैंची जो होती है, ये भी जो है साफ़ होती है, इससे हाथ कट सकता है, किसी को भी नुकसान हो सकता है, चोट लग सकती है, तो ये जो है इससे खेलना अनसेफ है, तो यहाँ पे भी हम लोग क्रॉस कर देंगे। और ये डॉल, इससे खेलना को, इससे खेलने में कोई नुकसान नहीं है, तो ये जो है यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं, यहाँ पे टिक कर देंगे, ओके। आई होप आप लोग यहाँ तक बिल्कुल समझ में आ गया होगा। <clears throat> और अगर आप लोगों को ये अच्छा लगा है पढ़ने में तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि सभी वीडियोज आप लोगों को बिल्कुल समय से मिल जाए। Okay, bye, see you soon in the next video.